किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से यही कामना करते हैं, दुआ करते हैं। आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो, आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। किसान साथियों, हमने जैविक खेती में विभिन्न प्रकार के तत्वों के बारे में विस्तार से हम बातचीत करते आ रहे हैं। हमने कल वाले जो वीडियो में बातचीत किया कि हम किस तरह से हमारे खेत में पोटाश की डेफिशिएंसी को हम दूर करें, उसके विषय पर हमने बातचीत की। काफ़ी किसान साथियों ने अपना अनुभव भी शेयर किया और मैं उन किसान साथियों से एक बात अवश्य कहना चाहूँगा, जो भी किसान साथी जिस भी तत्व के बारे में, जिस न्यूट्रिएंट के बारे में अपना कोई भी अनुभव रखता है, उन्होंने प्रैक्टिकली कोई भी किया है, प्रैक्टिकली अनुभव किया है, प्रैक्टिकली उन्होंने पाया है, वो वीडियो के माध्यम से ज़रूर आप मेरे व्हाट्सएप ऊपर दिए गए वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपने वीडियो के माध्यम से ज़रूर भेजने का प्रयास करें। किसान साथियों, इससे अच्छा बेनिफिट ये होगा कि माननीय चंद्रा जी बार बार एक बात कहते थे कि मैं तो एक छोटा सा वैज्ञानिक हूँ, हमारा जो देश का किसान है, हमारे देश के जो किसान साथी हैं, वो मेरे से बड़े वैज्ञानिक साइंटिस्ट हैं, क्योंकि हमारे काफ़ी किसान साथियों ने ऐसा अलग जगाने का काम किया जो कोई नहीं कर सकता। उन्होंने विभिन्न प्रकार के प्रैक्टिकली अनुभव प्रैक्टिकली उन्होंने करके दिखाने का काम किया, बताने का काम किया। तो मैं किसान साथियों से निवेदन करूंगा कि जो भी किसान साथी जिस भी क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में जो भी अपना अनुभव रखता हो जैविक खेती से संबंधित, वो ज़रूर अपना अनुभव वीडियो के माध्यम से ज़रूर शेयर करें। उससे बहुत अच्छा बेनिफिट आने वाले किसान साथियों के लिए होगा। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे कि बोरोन की डेफिशिएंसी को हम किस तरह से अपने खेत से दूर करें, बोरोन की डेफिशिएंसी अपनी फसल में किस तरह से पूरी करें जैविक तरीके से, उस विषय पर हम बातचीत करेंगे। मुख्य रूप से काफ़ी बार देखा गया है कि बोरोन की डेफिशिएंसी से होता क्या है। अगर हम बात करें बेल वाली जो भी सब्जियां हैं, बेल वाली सब्जियों में सबसे ज़्यादा असर बोरोन का पड़ता है, क्योंकि उससे फूल का झड़ जाना, फूल जो बनता है उसका तना छोटा होना, फूल पूर्ण बनने से पहले ही ज़मीन पर गिर जाना, या फलों की अगर बात करें तो फल का फट जाना, जैसे कि अनार की बात करें, नींबू की बात करें, अमरूद की बात करें, जड़ वाली सब्जियां जैसे गाजर है, शलगम है, उनके बीज से फट जाना, ये सारा बोरोन की डेफिशिएंसी होती है। और बोरोन की डेफिशिएंसी कहाँ पर पाई जाती है? बोरोन की डेफिशिएंसी मुख्य रूप से जो भी हमारी ज़मीन क्षारीय है, अम्लीय है, वहाँ मुख्य रूप से इसकी डेफिशिएंसी देखी गई है। और मैंने काफ़ी बार पहले भी बताने का काम किया है, जिन ज़मीनों का जीवांश कार्बन, जिन ज़मीनों का ऑर्गेनिक कार्बन कम है, जिन ज़मीनों का ज़मीन ज़मीनों का पीएच मान ज़्यादा है, वहाँ पर बोरोन की डेफिशिएंसी डेफिनेटली पाई जाती है।
इस बात को आपको बिल्कुल मानना होगा और इस बात को आपको बिल्कुल समझना भी होगा। तो वहाँ पर हम बोरोन की डेफिशिएंसी को जैविक विधि से किस तरह से पूरा करें, हर बार मैं बताने बताने का काम करता हूँ। मेरे प्रिय किसान साथियों, जैविक खेती में जब भी आप कदम रखते हैं तो अपने ज़मीन के ऑर्गेनिक कार्बन को बढ़ाएं और ज़मीन के पीएच मान को सामान्य स्तर पर लाने का काम करें। आपको भविष्य में किसी भी तरह की कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन वो धीरे धीरे अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे, थोड़ा सा वीडियोज़ को समझेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, प्रैक्टिकली उसको करेंगे, तो उसका सबसे आसान तरीका हमारा वेस्ट डीकम्पोजर है। इसके माध्यम से हम हर क्षेत्र में कामयाबी पा सकते हैं, चाहे वो रासायनिक खेती हो, चाहे वो जैविक खेती हो। आज हम बोरोन की डेफिशिएंसी को किस तरह से दूर करें उस विषय पर बातचीत करेंगे। हमारे पास तीन विकल्प हैं। पहला विकल्प जो हम माइक्रो न्यूट्रिएंट बनाते हैं दालों से, उसके अंदर बोरोन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए क्या उत्पाद मिलाया जाए जिससे कि बोरोन की डेफिशिएंसी पूरी हो। पहला, बोरिक पाउडर। बोरिक पाउडर क्या होता है? बोरिक एसिड आता है। बोरिक एसिड रासायनिक संरचना में आता है। बोरिक पाउडर जो होता है, बोरिक पाउडर आपको खिलौने वाली जो दुकानें होती हैं जहां भी, वहां पर वो आपको आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि बोरिक पाउडर का उपयोग जो क्रम बोर्ड होता है खेलने का, क्रम बोर्ड के ऊपर सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। तो जो किसान साथी 200 लीटर माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाते हैं या 100 लीटर माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाते हैं, अगर मान लीजिए 100 लीटर आप माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाते हैं तो उसके लिए 100 ग्राम बोरिक पाउडर काफ़ी है। अगर आप 200 लीटर माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाते हैं तो उसके लिए 200 ग्राम बोरिक पाउडर काफ़ी है। वो बोरोन की डेफिशिएंसी जो आपकी फसल में होगी, जब माइक्रोन्यूट्रिएंट का आप छिड़काव करेंगे, पानी के साथ आप देने का काम करेंगे, वहाँ आसानी से उसकी पूर्ति हो जाएगी। दूसरा होता है सुहागा। सुहागा आपको आसानी से पंसारी की दुकान पर बिल्कुल आसानी से मिल जाता है। किसी भी पंसारी की दुकान पर आप जाएंगे कि हमें सुहागा चाहिए तो आप सुहागा ला सकते हैं। सुहागे का उपयोग भी आप माइक्रो न्यूट्रिएंट के अंदर कर, कर सकते हैं। अगर आप 100 लीटर माइक्रो न्यूट्रिएंट में सुहागा डालना चाहते हैं तो 200 ग्राम लीजिए। अगर आप 200 लीटर में डालना चाहते हैं तो 400 ग्राम सुहागा आपके लिए काफ़ी रहेगा। सुहागा ला, लाने के बाद आपको एक विशेष रूप से एक बात को आपको ध्यान रखना है, सुहागे को पका लेना है। पकाने की विधि, जिस पर हम रोटियां बनाते हैं, जिसे हम तवा बोलते हैं, उसके ऊपर उसको डाल के धीमी आंच में उसको बिल्कुल पका लेना है। पकाने के बाद उसको बारीक पीस के और माइक्रो न्यूट्रिएंट में आप मिला सकते हैं। उससे भी आपकी बोर, बोरोन की जो डेफिशिएंसी है, उसकी जो कमी है, वो पूरी की जा सकती है। तीसरा, हम पुष्प रसायन बनाते हैं। पुष्प रसायन के अंदर जैसे हम पलाश के फूल हैं, पलाश के फूल या महुआ के फूल, पलाश के फूल या महुआ के फूल का उपयोग हम बोरोन की डेफिशिएंसी को दूर करने में कर सकते हैं, जो मुख्य रूप से मार्च महीने में आते हैं। लेकिन तब इसके बीच दौरान अगर बोरोन की आपको आवश्यकता है तो उसके लिए आप सुहागे से और बोरिक पाउडर से पूरी कर सकते हैं। फूल जिस समय आप आए, मार्च में आने वाले समय में जब भी आए तो आपको दो या तीन किलो फूल ही काफ़ी हैं। चाहे वो आप महुआ के फूल लीजिए तब भी आपको तीन किलो लेने हैं। अगर दोनों फूल आप लेते हैं पलाश के और महुआ के, तो दोनों आप डेढ़ डेढ़ किलो ले सकते हैं और उसको 10 लीटर वेस्ट डीकम्पोजर में आप छोड़ दीजिए, वो काफ़ी है दो एकड़ के लिए बोरोन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए। बोरोन की डेफिशिएंसी जो बेल बेल वाली जो सब्जियां हैं और मुख्य रूप से बो, बोरोन की जो डेफिशिएंसी पाई जाती है, जो हमारी माताएं बहनें जो छत पर मिनी गार्डनिंग करती हैं, ट्रेस के ऊपर जो फल सब्जियां लगाती हैं, उसके अंदर बोरोन की डेफिशिएंसी काफ़ी पाई जाती है। मेरे पास काफ़ी माताओं बहनों का फ़ोन भी आता है कि हम हमारे फूल जड़ रहे हैं, और मुख्य रूप से हमारे किसान साथियों के सामने भी ये सामना काफ़ी बार पड़ता है। और जो बागवानी करते हैं उनके अंदर भी ये दिक्कत बहुत मोस्टली आती है, फल का फटना, फल का पूर्ण रूप से विकास नहीं होना, ये सारा बोरोन की डेफिशिएंसी, उसकी पूर्ति के लिए आप आसानी से इन चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं। अब काफ़ी किसान साथी कहते हैं कि सर हम इसका अलग से, हम बोरोन का अलग, अलग से अगर हम घोल बनाना चाहें तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। अब जैसे आप बोरिक पाउडर लेते हैं तो बोरिक पाउडर को अलग से अगर आप बनाना चाहते हैं, अच्छी मात्रा में बोरिक पाउडर अगर आपको मिलता है तो आप 400 ग्राम बोरिक पाउडर ले लीजिए। 400 ग्राम बोरिक पाउडर को आप 10 लीटर वेस्ट डीकम्पोजर के घोल में आप छोड़ दीजिए, 7 से 8 दिन में वो घोल बन के रेडी हो जाएगा। प्रति एकड़ 5 लीटर, प्रति एकड़ 5 लीटर घोल आप उसमें डालिए फोलियर स्प्रे में। और ड्रिप इरिगेशन से अगर आप देना चाहते हैं तो 10 लीटर आप यूज़ कर सकते हैं, फल इरिगेशन से अगर देना चाहते हैं तो 10 लीटर डाल सकते हैं। अगर आप फोलियर स्प्रे में यूज़ करना चाहते हैं तो 5 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से देने का काम कीजिए। अगर आप सुहागे से वो बोरोन का घोल आप बनाना चाहते हैं तो मुख्य रूप से 500 से 600 ग्राम सुहागा पंसारी की दुकान पर जो आपको आसानी से मिल जाएगा, उसको आप वेस्ट डीकम्पोजर के 10 लीटर घोल में छोड़ दीजिए। वही सेम रेशो है, पाँच परसेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट का छिड़काव करते हैं, वेस्ट डीकम्पोजर का छिड़काव कर सक, करते हैं, उसके साथ मिला के आप उसको आसानी से दे सकते हैं। वो बोरोन की डेफिशिएंसी आपकी पूर्ण कर देगा। आपके फल झड़ते हैं, फल झड़ने रुक जाएंगे, फूलों के ग्रोथ, जो फूलों की पंखुड़ियों की जो ग्रोथ होती है वो अच्छी नहीं होती हो या फल की साइज अच्छी नहीं बनती हो तो बोरोन की डेफिशिएंसी से आप आसानी से पूरा कर सकते हैं। वेस्ट डीकम्पोजर जहां जो किसान साथी यूज कर रहे हैं वहां पर इन चीज़ों की समस्याएं बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। लेकिन फिर भी अगर आप बोरोन की डेफिशिएंसी को पूर्ण करना चाहते हैं तो इससे आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। कोई ज़्यादा आपको अन्य कोई उत्पाद लाने की या बाज़ार में कोई जाने की आपको आवश्यकता किसान साथियों नहीं है। अगर आप पलाश, पलाश के फूल से या महुआ के फूल से आप बनाना चाहते हैं, अलग से घोल बनाना चाहते हैं, तो दोनों जो फूल हैं वो दो दो किलो आप ले सकते हैं, चार किलो फूल आप ले सकते हैं और वेस्ट डीकम्पोजर के 20 लीटर घोल में आप डाल के छोड़ दीजिए। रेशो वही है, पाँच परसेंट फोलियर स्प्रे में और दस परसेंट ड्रिप इरिगेशन या फ्लड इरिगेशन के माध्यम से आप आसानी से दे सकते हैं। तो किसान साथियों, जैविक में सबसे अहम जो चीज़ हमारे लिए है, ज़मीन का ऑर्गेनिक कार्बन किस तरह से हम बढ़ाएं, ज़मीन का पीएच मान किस तरह से हम मेंटेन करें, ये सारी चीज़ों की जानकारी जब आपको हो पाएगी जब आप रासायनिक को छोड़ के जैविक में आते हैं। तो अपनी मिट्टी की जांच और पानी की जांच किसान साथियों अवश्य कराएं, इससे आपको बहुत अच्छा बेनिफिट होगा, बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। तो किसान साथियों, बोरोन की डेफिशिएंसी के लिए आज हमारे पास इतना ही है। हमने जो आपको फिर भी अगर आपके कोई सवाल जवाब हैं तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से पता कर सकते हैं, या मेरे पास जो हमारा वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर मैसेज करके पता कर सकते हैं। जो भी आपका संबंधित सवाल होगा तो उसका आंसर अवश्य दिया जाएगा, या व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ सकते हैं, या ग्रुप में जो भी किसान साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं वहाँ भी आप सवाल करके इस चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। अगला जो वीडियो किसान साथियों हमारा होगा, अगला वीडियो जो छत के ऊपर गार्डनिंग करते हैं, छत के ऊपर जो हमारी माताएं बहनें जो फल सब्जियां लगाती हैं, वो वेस्ट डीकम्पोजर का और जैविक में क्या उत्पाद वो तैयार करें ताकि उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो, इस विषय पर हम विस्तार से बातचीत करेंगे। वो किस तरह से उसकी पूर्ति करें, किस तरह से वेस्ट डीकम्पोजर अपने खेत में सॉरी छत के ऊपर डालें, फोलियर स्प्रे में या ड्रिप इरिगेशन से या सिंचाई करते हैं उससे पहले किस तरह से डालें, वो पूरा टेले पूरा जो भी डाटा है वो मैं अगले वीडियो में हमारी माताओं बहनों के स्पेशल रिक्वेस्ट के ऊपर आपके बीच में रखने का काम करूंगा, ताकि उनको भी किसी तरह की समस्याएं नहीं आए। क्योंकि हमारे जो बड़े बड़े शहर हैं, शहरों में छतों के ऊपर जो फार्मिंग करते हैं, काफ़ी फार्मिंग हमारे अनुभवी माताएं बहनें जो करने का काम कर रही हैं, या हमारे जो पहले जो हमारे साथी हैं वो करने का काम कर रहे हैं, और उनका वेस्ट डीकम्पोजर से संबंधित जो भी अनुभव आज से पहले उन्होंने नहीं सीखा होगा, नहीं जाना होगा, तो वो किस तरह से वहाँ पर एक आसानी से अच्छी पैदावार वहाँ से वो ले सकें, अच्छा उत्पादन वो वहाँ से सब्जियों का ले सकें, ताकि उनको भविष्य में कोई भी किसी तरह की दिक्कत ना आए। इस विषय पर हम विस्तार से किसान साथियों बात करेंगे। इसके बाद हम जो बात करेंगे वो कैल्शियम और जिंक की आपूर्ति हम जैविक खेती में किस तरह से करें, उस विषय पर हमारी बातचीत होगी। तो किसान साथियों, आज हमारा जो विषय है यही समाप्त होता है। और मैं एक बात फिर पुनः किसान साथियों को बताना चाहूँगा, जिन किसान साथियों को वेस्ट डीकम्पोजर नहीं मिल रहा हो वो अपने वेस्ट डीकम्पोजर के मदरकल्चर के लिए मेरे उपरोक्त दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके या एड्रेस भेज के आप मंगवा सकते हैं। प्रयास ये करें कि आपको अपने आसपास ही घोल मिल जाए। अगर नहीं भी मिलता है, काफ़ी दिन से काफ़ी किसान साथी ऐसे आते हैं जो कहते हैं सर हम काफ़ी दिन से प्रयास कर रहे हैं, नहीं मिल रहा है, तो उनको हम भेजने का काम करेंगे। तो किसान साथियों, आज का जैसा भी वीडियो आपने महसूस किया हो वो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और जो भी वीडियो आज तक हमने बनाए हैं, कोई भी किसान साथी अगर कोई भी वीडियो छूट गया हो किसी कारणवश, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके हर वीडियो के लिंक आपको मिलेंगे, उन वीडियो को देख के आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और किसान साथियों, एक आपको मैं बताना चाहूँगा, आने वाले समय में हमने ऐसा प्लेटफार्म तैयार करने का काम किया है कि आपको जैविक खेती करने के लिए किसी भी प्लेटफार्म के ऊपर किसी के पास आपको फ़ोन करने की या मैसेज करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से समय समय पर लेते रहेंगे। हमारे साथ आप जुड़े रहिए। इसी के साथ धन्यवाद, नमस्कार, राम राम, जय हिंद।